वेल दोस्तों, अगर आप एक tablet लेना चाहते हो एंड आपका पर्पस है ऑनलाइन क्लासेस, आर्टिस्टिक वर्क, आप Office पर्पस के हिसाब से कोई tablet चाहते हो या आप मल्टीमीडिया कंजप्शन के लिए कोई बढ़िया सा डिवाइस चाहते हो, ऑल्दो आप Gaming भी करना चाहते हो tablet में, then don't worry guys, top four best tablets बताने वाला हूँ। ये जो टैबलेट्स है ना, अपने अपने सेगमेंट में अच्छे हैं, लाइक कुछ Gaming में अच्छे हैं एंड कुछ आपको अच्छा मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस दे देते हैं। सो that आप वीडियो को पूरा जरूर देखना। एंड हाँ, सभी टैबलेट्स का best discounted buying link description में दे दिया है, बट वहां जाके डायरेक्टली कोई टैब परचेज मत कर लेना। हर टैब के बारे में अच्छी एंड बुरी चीजें मैंने वीडियो में बताई है, उसको जरूर चेकआउट करना। वेल, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ इंटेली लेंस की तरफ से आने वाले ये कूल ग्लासेस। अब ये फंकी होने के साथ साथ फीचरों से भरे हुए भी हैं, लाइक इसमें आपको 100% यूवी प्रोटेक्शन मिलेगी एंड ब्लू लाइट प्रोटेक्शन भी मिलती है। तो आप पीसी, लैपटॉप, tablet वगैरह लॉन्ग टर्म सेशन तक चला सकते हो, आपकी आंखों में दर्द नहीं होगा। एंड आउटडोर में आप इनको यूज करोगे तो सामने से जो चौंधा पड़ता है ना सूरज का राइडिंग करते वक्त, वो भी नहीं पड़ेगा, तो वहां पर भी काफी हेल्प होने वाली है। बाकी इनकी वेबसाइट आप जाके चेकआउट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है इन पर्टिकुलर ग्लासेस की एंड इनकी वेबसाइट की। ये जो ग्लासेस है अराउंड आठ सौ रुपए के हैं ऑन अमेज़न एंड प्राइस के हिसाब से हाथ में लेने में एंड पहनने में काफी प्रीमियम लगे मेरे को। साथ में आपको एक बॉक्स मिल जाएगा इनको रखने के लिए एंड एक क्लॉथ मिलेगा जिससे आप इसको साफ कर सकते हो। बाकी तो गाइस अगर आप ये चश्मे लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेकआउट कर लेना। वेल दोस्तों, अब आते हैं वीडियो के ऊपर। एट नंबर फोर जो tablet आता है ना, ये आपको मिलेगा लेनोवो का tab K ten, which is newly launch tablet. अब इसको लेने का जो रीजन है ना, अपनी प्राइस के हिसाब से आपको काफी हद तक अच्छी चीजें दे देता है। एंड लेनोवो का जो पुराना tablet है M ten full H D वाला, वो इस बजट में केवल दो जीबी रैम दे पाता है, तो थोड़ा आउटडेटेड है, उसके साथ आपको नहीं जाना है। बात करें इस वाले tablet की, तो इसमें आपको तीन जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की रोम मिलती है। वाईफाई वाला वेरिएंट मैंने चूज किया है क्योंकि इस बजट में यही आता है। यहाँ पर जो डिस्प्ले है ना, वो टेन पॉइंट थ्री इंचेस का एक फुल एच डिस्प्ले, साथ में 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। स्पीकर्स की बात करूं तो डुअल स्पीकर्स हैं with Dolby audio and dual microphones भी है। एंड हाँ, टीयूवी सर्टिफाइड है। साथ में 8 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा एंड 5 मेगापिक्सल्स का आपको सेकेंडरी कैमरा मिलता है। इसके अलावा अच्छी चीज जो है वो है एंड्रॉइड 11। यहाँ आपको एंड्रॉइड 11 मिलता है, जबकि लेनोवो का जो एम टेन है ना, वहां पर आपको एंड्रॉइड 9 मिलता है। 7500 एम एच की एक बड़ी बैटरी एंड मीडियाटेक का Helio P twenty two T octa core processor. Overall guys बात करूं, बिल्ड वाइज काफी सही है। ये जिन लोगों को टारगेट करते हैं ना, वो है students, business class and professionals. Like आपको अगर Gaming वगैरह करनी है तो इनमें आप इतनी अच्छी Gaming नहीं कर सकते, ये प्रोसेसर इतना कैपेबल नहीं है। वैसे ये जो tablet है मेटल बिल्ड में आता है, कर्व्ड एजेस में आता है, तो जिसको कर्व्ड वाले एजेस पसंद है, एकदम चौकोर tablet पसंद नहीं है, मतलब हर किसी की ओरिएंटेशन अलग अलग होती है, उस हिसाब से ठीक है। जो डिस्प्ले है वो एक फुल एच डी डिस्प्ले। अब ये एक एवरेज tablet है, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगा आपको। किसको ये कंसिडर करना चाहिए? अगर आप एक प्रोफेशनल हो, Office के हिसाब से कोई tablet चाहते हो, जूम मीटिंग्स वगैरह करनी है, स्टूडेंट हो, आर्टिस्टिक वर्क करना है लाइक स्टाइलस वगैरह, स्टाइलस को ये सपोर्ट करता है, अच्छी खासी बैटरी चाहते हो एंड एक ठीक ठाक एवरेज प्रोसेसर चाहते हो, तो ये tablet आपका काम चला देगा। वाईफाई ओनली वेरिएंट आपको मिलेगा बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का ऑन अमेज़न एंड अगर आपको सिम वगैरह डालनी है तो उसके वेरिएंट्स आप जाके चेकआउट कर लेना। बट ये जो पर्टिकुलर वेरिएंट है ये अपनी प्राइस को डेफिनेटली जस्टिफाई करता है। गाइस अगला जो tablet है ये आपको मिलता है Nokia T20, जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। लाइक देखो डिस्प्ले इसमें ऑब्वियसली अच्छा मिल जाएगा, 10.36 इंचेस का एक 2K display मिलता है जो कि फुल एच डी प्लस आता है। रैम इसमें भी तीन G B and thirty two G B की स्टोरेज मिलती है आपको। एट मेगापिक्सल्स का rear camera and five megapixels का फ्रंट कैमरा। रियर कैमरा में आपको फ्लैश मिल जाएगा। हाँ, यहाँ पर आपको फिफ्टीन वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, बट वो इतनी ज्यादा कैपेबल नहीं है। लाइक eight thousand two hundred M H battery को चार्ज करोगे ना आप तो आपको ओवरनाइट लगने वाली है। अब इस tablet की जो सबसे अच्छी बात है ना, सबसे पहले तो इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है, एंड्रॉइड वर्जन 11, जो कि एक क्लीन यूआई एक्सपीरियंस दे देगा आपको। परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिलेगी, लाइक आप कोई भी ऐप ओपन करोगे काफी फास्ट खुल जाएगा। एंड यहाँ पे आपको थ्री इयर्स की मंथली सिक्योरिटी अपडेट्स भी मिलने का वादा करता है नोकिया। बट यहाँ पर जो चिपसेट लगा है ना इसमें, वो आपको यूनिसॉक टी सिक्स टेन मिलता है, जो कि काफी अनरेटेड है। मतलब सीरियसली इतना ज्यादा अच्छा सॉफ्टवेयर नहीं है। हाँ, आप पबजी वगैरह खेल सकते हो इसके साथ, लेकिन वो एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा जो आपको Gaming में मिलना चाहिए। अब यहाँ पर जो स्पीकर्स हैं वो भी स्टीरियो स्पीकर्स हैं, ये भी कर्व्ड एजेस में आता है, वैसे मेटल बिल्ड है, बट इनका जो ईयरफोन जैक है वो कुछ अलग ही तरीकों से इन्होंने कोने में घुसा दिया है, लाइक कौन यूज करता है पता नहीं। कंप्लीट मेटल फिनिश में आता है। प्राइस की बात करूं तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का फ्लिपकार्ट पे मिल जाता है एंड अमेज़न पे कुछ चार पांच सौ रुपए ज्यादा का मिलता है। वाईफाई वेरिएंट की मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी, तो देखो ये वाला जो tablet है ये किसको कंसिडर करना है। अगर आपको मल्टीमीडिया कंजप्शन ज्यादा कुछ नहीं करना, लाइक आपको लाउड साउंड नहीं चाहिए, then ठीक है। साउंड के मामले में ये थोड़ा सा पीछे रह जाता है। डिस्प्ले इसका ठीक ठाक सा आता है, लाइक इतना अच्छा भी नहीं है, जो बाकी टैब्स बताऊंगा उनमें थोड़ा अच्छा डिस्प्ले, बट हाँ आपका काम चला देगा। T F T I P S panel है, आपको एक एवरेज सा व्यूइंग एंगल मिलेगा। लाइक आप जैसे व्यूइंग एंगल चेंज करोगे जो कलर सैचुरेशन है वो थोड़े बहुत हिलने लग जाते हैं। बट हाँ कैमरा इसका ऑब्वियसली बेटर है Lenovo K10 से एंड बैटरी भी ज्यादा है, तो जिसको जिसको बैटरी ज्यादा चाहिए वो लोग इसको कंसिडर कर सकते हैं। एंड हाँ जिसको क्लीन एंड्रॉइड चाहिए उन लोगों के लिए ठीक। अभी गाइस अगला जो tablet है ये आपको मिलता है Samsung Galaxy Tab A7। मेरे को इसके बारे में ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है, काफी ज्यादा हाई सेलिंग टैब में से एक है इस बजट रेंज में। स्पेसिफिकेशंस की बात करूं, सबसे पहले तो काफी ज्यादा सिमेट्रिक बेजल्स में आता है एंड काफी स्लिम है, मेटल बॉडी में आता है। आपको 10.4 इंचेस का एक बड़ा डिस्प्ले मिलता है विच इज 2K display, साथ में क्वाड स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं with Dolby Atmos, three GB of RAM, thirty two GB of storage, उसके अलावा सेवन थाउजेंड फोर्टी एम एच की बैटरी, स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर, 8 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा, 5 मेगापिक्सल्स का आपको फ्रंट कैमरा मिल जाएगा। अब गाइस अब तक जो भी दो टैब बताया ना उनमें से अच्छी साउंड क्वालिटी ये दे देगा, अच्छा डिस्प्ले ये प्रोवाइड कर देगा एंड इसमें भी आपको फास्ट चार्जिंग मिलती है 15 वॉट्स की। बट जो चीज इसको और बेटर बनाती है विच इज़ परफॉर्मेंस. बीजीएमआई वगैरह जो गेम्स है ना वो आप इसमें ज्यादा बेटर खेल पाओगे। ज्यादा बेटर मतलब 15000 का कोई फोन लोगे ना उससे ज्यादा बेटर नहीं, लेकिन हाँ 15000 के टैबलेट के हिसाब से अच्छी खासी Gaming कर लोगे। तो जो मल्टीमीडिया कंजप्शन करना चाहते हैं, थोड़ी बहुत Gaming करना चाहते हैं, अच्छा डिस्प्ले चाहते हो, वो लोग इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब अगर आपकी ओरिएंटेशन लाइक जूम मीटिंग्स वगैरह या फिर और कुछ है तो वो तो आप किसी भी टैब में कर सकते हो, सारे टैब्स दे देते हैं वो एक्सपीरियंस। बट ये जो पर्टिकुलर tablet है ना हैवी यूसेज के हिसाब से ठीक है। यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट मिलता है which is not an stock Android. यहाँ पर इनका खुद का यूआई है, सो that display में आपको कुछ फीचर्स दे देते हैं ये, लाइक मूविंग डिस्प्लेज वगैरह वगैरह। सो पंद्रह हजार रुपए में काफी सही tablet है ये, अराउंड पंद्रह हजार पांच सौ के आसपास आता है। वाईफाई वाला वेरिएंट मैंने आपको बताया, वेल इस प्राइस में अगर आपको अच्छे टैबलेट्स चाहिए then आप वाईफाई वाला लो, बट आपकी नीड है वाईफाई प्लस एल टी ही, then इनके एल टी ऑप्शंस भी आप चेकआउट कर सकते हो। गाइस अगला जो टैब है ये आपको मिलता है Realme Pad। अब ये जो tablet है ना काफी ज्यादा लेजेंडरी है क्योंकि इस प्राइस के हिसाब से आपको बहुत ज्यादा अच्छी अच्छी चीजें दे देता है। सबसे पहले तो आपको टू के वुक्स का डिस्प्ले मिलता है which is ten point four inches display, साथ में तीन जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की रोम सभी दे देते हैं, ये भी दे देता है। बट जो चीज इसको बदलती है वो है इसकी परफॉर्मेंस एंड कैमरा। यहाँ आपको एट मेगापिक्सल्स का प्राइमरी एंड एट मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा मिलता है which is quite good in comparison to all of these. Android 11 मिलता है बट रियलमी के खुद के यूआई के साथ, स्टॉक एंड्रॉइड नहीं मिलता। बैटरी आपको 7100 एम एच की मिलती है। मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी प्रोसेसर मिलता है। लाइक अगर आप दस ग्यारह हजार का कोई फोन लोगे उसमें ये प्रोसेसर लगा होता है एंड आप इससे अच्छी खासी Gaming कर सकते हो, आप बीजीएमआई वगैरह खेलते हो, एचडी ग्राफिक्स तक ये आपको खिला देता है। इसके अलावा मल्टीमीडिया जो साइड है ना इसका वो भी बहुत अच्छा है। लाइक डिस्प्ले तो ब्राइट है ही, अराउंड 400 निट्स के आसपास ब्राइटनेस है। उसके अलावा स्पीकर्स भी आपको यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस क्वाड स्पीकर्स मिलते हैं, तो sound is also great. Samsung Tab A seven and Realme Pad के अगर कंपेरिजन करें ना इन मल्टीमीडिया तो स्पीकर्स लगभग लगभग सेम ही परफॉर्म करते हैं, बस थोड़ा सा साउंड चेंज हो जाता है, लाइक थोड़ा बेस उसमें ज्यादा है एंड थोड़ी क्लैरिटी इसमें ज्यादा मिलती है। डिजाइन भी सिमिलर सा है, अराउंड सेवन एम एम के ही अल्ट्रा स्लिम डिजाइन मिलते हैं दोनों में, दोनों मेटल बॉडी है। बट अगर मैं जाना चाहूंगा then Realme Pad के साथ जाना चाहूंगा। रियलमी का ये जो tablet है आपको मिलेगा चौदह हजार रुपए में ऑन फ्लिपकार्ट एंड चौदह पांच सौ के आसपास अमेज़न पे मिलता है। इसका जो एल टी ई वेरिएंट है वो सिक्सटीन थाउजेंड में मिल जाता है। अगर आपको सिम वगैरह लगाने का काम है then वो ले सकते हो। अभी इस कंक्लूजन की बात करें ना तो देखो अगर आपको पैसा वसूल परफॉर्मेंस चाहिए Realme Pad ले सकते हो। सारी चीजें ओवरऑल बेस्ट मिल जाती हैं। लाइक डिस्प्ले में थोड़ा सा मात खा जाता है सैमसंग से, बट वो इतना ज्यादा डिफरेंस भी नहीं है। Day to day heavy task आप Realme Pad में अच्छे कर सकते हो, Gaming अच्छी कर सकते हो, परफॉर्मेंस वाइज काफी अच्छा है, मल्टीमीडिया के लिए भी बहुत सही है। बट अगर आपके लिए ब्रांड कोई इशू है, लाइक अच्छे ब्रांड के साथ ही ज्यादा आप जाना चाहते हो then Samsung वाला चूज कर सकते हो, वो भी आपको प्राइस के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छी चीजें दे देता है। लगभग लगभग सिमिलर सी परफॉर्मेंस है दोनों की, लेकिन कैमरा क्वालिटी के मामले में रियलमी थोड़ा सा आगे। बट अगर अपन बात करें नोकिया की तो डिस्प्ले में ऑब्वियसली वो भी थोड़ा बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देता है, बट इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। हाँ परफॉर्मेंस आपको उसमें थोड़ी बेटर मिलेगी इन यूआई।
अगर आप ऐप्स वगैरह को ओपन करते हो तो आपको फास्ट एक्सपीरियंस मिलेगा नोकिया में, बट Gaming करते वक्त वो इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देता क्योंकि प्रोसेसर थोड़ा सा वीक है। स्टॉक एंड्रॉइड की वजह से आपको इन ऐप एक्सपीरियंस अच्छा मिलता है। अब अगर आपका बजट कम है, बारह तेरह हजार है, देन आप Lenovo Tab K10 के साथ जा सकते हो। वेल दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है देन इसको लाइक करना, नीचे कमेंट्स में मेरे को बताओ इनमें से कौन सा tablet आप लेने वाले हो, कौन सा ऑलरेडी ले चुके हो। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए गैजेट के साथ में।